नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में दो सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, परिणाम आने बाकी हैं। हमारे साथ हैं कांग्रेस के MLC Prem Chandra Mishra, और इनसे मेरा सवाल है कि जिस तरह से बागी तेवर कांग्रेस ने जो अपना रखी है और जो प्रचार प्रसार किया गया, उसके बाद गांव-गांव भी आप लोग घूमे, तो क्या लगता है कि ये तेवर आगे भी बरकरार रहेगा?
बिल्कुल, संगठन के विस्तार के लिए अपनी गतिविधियों को हमेशा सक्रिय रखना होगा। इस उपचुनाव में दोनों सीट पर हम अपने बलबूते लड़े, तो कार्यकर्ताओं में एक उत्साह बढ़ा और लोगों ने कहा कि नहीं, ये पार्टी ने अच्छा निर्णय लिया है। तो मेरा मानना है कि कार्यकर्ताओं से ही पार्टी चलती है। जो वर्करों में जो इस बार उत्साह देखने को मिला, वो भविष्य की राजनीति की दशा और दिशा को तय करेगा, ऐसा मेरा मानना है। और जो फीडबैक अभी आज वोटिंग हो रहा है दोनों जगह, जो खबरें आ रही हैं, एक पॉजिटिव साइन ये है कि कांग्रेस के जो ट्रेडिशनल वोटर्स हमारे होते थे, उनका झुकाव कांग्रेस की तरफ फिर से बढ़ा है। कोई भी पार्टी अपने परंपरागत मतदाताओं को इग्नोर करके नहीं चल सकती है।
बिल्कुल।
तो कांग्रेस, चूँकि हम गठबंधन में रहते थे, तो जो हमारे परंपरागत वोटर होते हैं, होते थे, वो हमसे नाराज़ हो गए। इस उपचुनाव में दोनों जगह, कुशेश्वर स्थान के भी कई गांव में मैं खुद गया था और तारापुर में भी जो खबरें आ रही हैं, जो हमारे परंपरागत वोटर हैं वो कांग्रेस को वोट देना शुरू किया। हो सकता है उनका अनुपात कम हो, लेकिन भविष्य के लिए ये एक पॉजिटिव ट्रेंड होगा पार्टी के लिए। और कांग्रेस एक बार जब अपने पैरों पर खड़ी हो जाएगी, हमारा संगठन चुस्त दुरुस्त हो जाएगा।
हम्म,
परसों से ही हमारा सदस्यता अभियान आरंभ होने वाला है, तो मैं समझता हूँ नए लोग कांग्रेस में और आएंगे, नए लोग और जुड़ेंगे और पार्टी अपनी खोई हुई प्रतिष्ठा को bihar में फिर से प्राप्त करेगी।
हम्म। lalu prasad yadav जिस प्रकार से जो बयान दे रहे हैं कि मेरी बात sonia gandhi से चल रही है, मेरा पार्टी का जो है वो राष्ट्रीय स्तर पे गठबंधन है, bihar में तो ये छोटमुहिए जो नेता हैं वो बोल रहे हैं इन, और यहाँ तक के जो भगचोंधर शब्द का भी जो उन्होंने इस्तेमाल किया उसको लेकर के भी उन्होंने कहा है कि हम उन, उनको ऐसा शब्द नहीं इस्तेमाल किए हैं। लेकिन हाँ, एक बात जरूर lalu prasad yadav ये लगातार कह रहे हैं कि लालू जो कांग्रेस है वो लालू के ही दया से चल रही है, क्योंकि अगर जिस दिन राजद का अगर हाथ अगर छूटता है कांग्रेस से तो फिर वो बंटाधार हो जाएगा।
देखिए, लालू जी एक वरिष्ठ और अनुभवी नेता हैं bihar के, लेकिन कई बार वो जो बयान देते हैं तो वो समझ से परे है कि आखिर कहना क्या चाहते हैं।
हम्म,
उन्होंने कई बातें इस चुनाव के संदर्भ में कांग्रेस पार्टी को लेकर कही है। कांग्रेस के प्रभारी के बारे में अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया है। दूसरे सब कहते हैं कि हमारी सोनिया जी से बात हो गई।
हम्म।
अरे sonia gandhi जी से तो विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं की बातचीत होती रहती है, यह कोई विशेषता नहीं रखता है।
बिल्कुल।
विशेषता ये रखता है कि अगर आपको कहते हैं जहाँ एक तरफ कि हम सोनिया जी के साथ, कांग्रेस के साथ राष्ट्रीय स्तर पर हमारा गठबंधन है, हम उन्हीं के साथ रहेंगे, तो फिर उनकी पार्टी को सीट क्यों नहीं दे रहे हैं? bihar में जो कांग्रेस है, sonia gandhi जी की ही तो पार्टी है, और जो हमारे प्रभारी होते हैं वो कांग्रेस अध्यक्ष के बिहाफ में ही काम देखते हैं।
बिल्कुल।
भक्तचरण दास जी ने कोई अपने मन से फैसला नहीं लिया। दोनों जगह पे जो कांग्रेस का टिकट मिला है सोनिया जी के अप्रूवल से मिला है, सोनिया जी ने टिकट दिया। और आप कहते हैं कांग्रेस के बारे में बहुत सारी ऐसी बातें जो हास्यास्पद हैं और वो बातें हमें स्वीकार नहीं हैं। खासकर अगर आप एक तरफ कहते हैं कि हमारा राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन रहेगा, हम सोनिया जी को ही अपना नेता मानते हैं, तो आपको वो भी देखना पड़ेगा bihar में कांग्रेस पार्टी का क्या वाजिब हक बनता है। और भक्तचरण दास जी एक कोई व्यक्ति नहीं है, वो उन्हीं के बिहाफ में कांग्रेस में काम देखते हैं और वो एकमात्र सोनिया जी के अधिकृत व्यक्ति हैं। bihar congress को लेकर अगर कोई भी बात होती है तो भक्तचरण दास जी एकमात्र, is the only authorise person of sonia gandhi ji. इस चीज़ को समझना होगा। तो आप उनके लोगों को गाली देंगे, उनकी पार्टी को कमज़ोर करने का काम करेंगे bihar में और कहेंगे नहीं हम कांग्रेस के साथ हैं। यह, यह कहीं ना कहीं तो उनके ऊपर दबाव है।
बिल्कुल।
लालू जी जो बयान दे रहे हैं दो दिन से कि सोनिया जी सोनिया जी का नाम ले रहे हैं, तो ठीक है आपकी बात हुई होगी, उनकी बात बहुत लोगों से होती है, लेकिन आप कांग्रेस को क्यों कमज़ोर करके रखना चाहते हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर bihar में कांग्रेस मजबूत होगी तभी तो कोई गठबंधन मजबूत होगा।
बिल्कुल।
हमको कोई कमज़ोर करेगा और कहेगा कि हम कांग्रेस के साथ हैं, ये बातें नहीं चलेंगी। तो मैं समझता हूँ किसी भी गठबंधन में जो पार्टियाँ शामिल होती हैं उन्हें आपस में एक दूसरे के हितों का ध्यान और एक दूसरे के प्रति सम्मान का भाव रखना जरूरी है।
हम्म। जरूर। दो सीट पर अगर आप जीत जाते हैं तो क्या आगे चल कर के राजद से गठबंधन करेंगे?
देखिए, गठबंधन का फैसला तो पार्टी का नीतिगत फैसला होता है, पार्टी करेगी। इस चुनाव में हम गठबंधन से चुनाव बिल्कुल नहीं लड़े, चूँकि आरजेडी ने गठबंधन तोड़ के मनमाना फैसला लिया और अपना कैंडिडेट उतार दिया।
हम्म।
हम तो एक सीट मांग रहे थे कुशेश्वर स्थान, जहाँ मात्र छः हज़ार से आ रहे थे, लेकिन उन्होंने बात नहीं मानी।
हम्म।
अब मतदाताओं का फैसला आज हो रहा है, रिजल्ट आएगा, जो हमें अपेक्षा है कि हमारे वोटर्स तेज़ी से लौट रहे हैं, कांग्रेस को वोट कर रहे हैं, तो मेरा मानना है कि भविष्य में कांग्रेस की क्या दिशा होगी bihar में, वो बैठ के हम लोग तय करेंगे। लेकिन आरजेडी ने जो फैसला लिया वो फैसला कहीं से भी सेकुलर पॉलिटिक्स के हितों के अनुकूल नहीं था। कहीं ना कहीं इससे सेकुलर विचारधारा को कमज़ोर करने की कोशिश की गई और इसके लिए आरजेडी दोषी है, कांग्रेस नहीं।
मतलब आगे चल करके आप अगर बात अगर बनती है तो आप लोग एक बार फिर से गठबंधन के हिस्सा रहेंगे।
देखिए, वो आज के डेट में आज वोटिंग हो रहा है, हम कहने की स्थिति में नहीं है।
हम्म।
इस संबंध में जो भी फैसला लेंगे पार्टी हाईकमान लेगा और हमारे प्रभारी लेंगे, भक्तचरण दास जी निर्णय लेंगे।
हम्म।
और मैं समझता हूँ अगर हमें अच्छा समर्थन मिल गया तो निश्चित तौर पे पार्टी के लिए उत्साहवर्धक होगा कि हम अपने मतदाताओं की भावना हमारे लिए प्रकट हुई है, हम पार्टी को अपने स्तर पर विस्तार करेंगे।
हम्म। एक सवाल, एक सवाल, अगर भक्त चरण दास से अगर माफ़ी आरजेडी मांग लेती है तो क्या आप इस बात को भूल जाएंगे और आप तो दोस्त दोस्त बन जाएंगे?
सवाल ये पहला मौका थोड़ी था। शिवानंद जी ने कई बार राहुल गांधी जी के बारे में बहुत ही अनाप शनाप बयान दिया। आरजेडी क्यों नहीं शिवानंद तिवारी पर कार्रवाई की?
बिल्कुल।
अगर कोई कांग्रेसी तेजस्वी यादव जी को गाली देगा तो हम उस पर कार्रवाई करते हैं ना, गठबंधन में अगर है तो।
हम्म। हम्म।
तो आपके नेता बार बार न सिर्फ भक्त चरण दास जी बल्कि राहुल गांधी जी के खिलाफ बयान दिया है, कांग्रेस के बारे में खिलाफ बयान देते रहते हैं।
हम्म।
इवन जगदानंद बाबू ने उसमें कि हमारे प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल जी के बारे में कहा, कौन है गोहिल, हम नहीं जानते किसी गोहिल को, क्या हम कहें कि कौन है तेजस्वी यादव?
हम्म। हम्म।
तो आरजेडी के नेताओं का जो बयान आता है वो कांग्रेस के खिलाफ ज़्यादा आता है, बीजेपी के खिलाफ नहीं आता। तो ये तो आरजेडी को तय करना पड़ेगा उसका दुश्मन bihar में बीजेपी है या कांग्रेस है, यह उनको तय करना होगा।
दो सीट अगर जदयू जीतती है, क्योंकि वो दोनों सीट जदयू के पहले से रहा है, तो अगर क्या लगता है कि bihar में स्थिति यही बनी रहेगी?
स्वाभाविक है। देखिए, इस उपचुनाव के रिजल्ट से सरकार के ऊपर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। जेडीयू की सीट थी, जेडीयू की सीट आ जाएगी। अगर मान लीजिए जेडीयू जीतती है, आरजेडी जीतती है तो वो विपक्ष की पार्टी है, लेकिन अगर कांग्रेस जीतती है तो जो निर्णय कांग्रेस ने लिया कि हमें अकेले लड़ना है, उसको उस संबंध में पार्टी भविष्य में क्या हमारी दिशा और दशा होगी, उसके लिए नीतिगत फैसला होगा।
जी। हम्म। हम्म।
तो कांग्रेस के भविष्य के लिए यह उपचुनाव काफ़ी निर्णायक होने वाला है।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ bihar के मतदाता खासकर कुशेश्वर स्थान और तारापुर में इन चीज़ों को गौर करेंगे।
हम्म।
हम लोगों ने अपने प्रचार के दौरान भी किया और कहा यह उपचुनाव कांग्रेस के लिए विशेष महत्व रखता है, जेडीयू और आरजेडी के लिए उतना महत्व नहीं रखता है, क्योंकि उन लोगों की स्थिति वही होगी, हारने से भी वही होगी, जीतने से भी वही होगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर हम जीतते हैं, एक मतदाताओं का समर्थन और मैसेज मिलेगा कांग्रेस अपने रास्ते पे आगे बढ़े, तो मैं समझता हूँ यह उपचुनाव कांग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है।
मेरी ये सवाल इसीलिए थी और हाँ, खास करके है कि राजद की ओर से ख्याली पुलाव पकाए जा रहे हैं कि दो सीट जाएंगे तो तोड़ मरोड़ कर सरकार बनाएंगे, लेकिन अब कांग्रेस से मेरा एक सवाल है कि आप क्लियर ये कर दीजिए कि क्या महागठबंधन से आपकी जो है गठबंधन रहेगी या फिर जो लालू प्रसाद यादव कह रहे हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर हमारा जो है वो गठबंधन है, ये बातें को आप ये क्लियर कर दीजिए।
देखिए, अभी कौन सा गठबंधन है bihar में? अभी तो कांग्रेस किसी गठबंधन में नहीं है। इसमें क्यों संदेह है लोगों को?
बिल्कुल।
अगर महागठबंधन होता तो महागठबंधन की पांच पार्टियां एक जगह बैठती और निर्णय लेती कि यहाँ इस पार्टी का आदमी होगा, यहाँ इस पार्टी का होगा। लालू जी ने तो कोई मीटिंग बुलाई नहीं, एक तरफा फैसला ले लिया।
हम्म, हम्म,
ये गठबंधन का मामला नहीं। हम छः हज़ार से आ रहे थे, वो सात हज़ार से तारापुर आ रहे थे, हम छः हज़ार से कुशेश्वर आ रहे थे, तो हमारा सीट क्यों नहीं बनेगा कुशेश्वर?
हम्म,
और ये अगर भ्रम है आरजेडी को कि सिर्फ उसी का वोट होता है, तो बाकी जो चार पार्टियां महागठबंधन में थीं उनका कोई वोट नहीं है क्या?
हम्म,
आरजेडी का भी वोट सम्मिलित रूप से मिलता है, वामपंथी पार्टियों का भी मिला और कांग्रेस का भी मिला।
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
लेकिन आप अगर ये वातावरण बनाते हैं आरजेडी वाले कि सिर्फ आरजेडी का ही वोट है, तो ऐसे कोई गठबंधन नहीं चलता।
हम्म,
तो उन्हें अपने उस अहंकार को छोड़ना होगा और वैचारिक आधार पर एक निर्णय लेना होगा कि हम समान विचारधारा की पार्टियों का सम्मान करें।
हम्म,
सोनिया जी का सम्मान करेंगे और राहुल जी का नहीं करेंगे, ये कैसे होगा? 2024 में तो आपको कांग्रेस के ही अगुवाई में कोई गठबंधन बनेगी जो बीजेपी को हरा सकती है, ये तो क्लैरिटी है, ये किसी को भ्रम नहीं रहना चाहिए।
बिल्कुल।
और हमारे नेता राहुल गांधी ही प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे।
हम्म, हम्म,
जो कांग्रेस के नेता को अपना नेता मान के लोकसभा चुनाव में उतरेगा, हम उनको साथ लेके चलेंगे।
हम्म, हम्म,
लेकिन कांग्रेस को गाली देके, कांग्रेस पार्टी को एक राज्य में कमज़ोर करके कांग्रेस के साथ रहने की बात कर रहे हैं, ये भ्रम फैलाने की कोशिश के अलावा और कुछ नहीं।
हम्म, बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे प्रेमचंद मिश्रा। इन्होंने साफ तौर से कह दिया है कि लालू यादव चिल्ला चिल्ला कर ये कहते चल रहे हैं कि sonia gandhi से मेरी बातें हो रही है, राष्ट्रीय स्तर पर मेरा गठबंधन है। तो प्रेमचंद मिश्रा ने यह क्लियर कर दिया है कि अगर राजद की ओर से माफी भी मांगा जाता है तो कांग्रेस आगे ये विचार करेगी कि क्या गठबंधन bihar में रहेगा या फिर राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन रहेगा। इस खबर बस इतना ही, देखते रहिए News4Nation। धन्यवाद।